तो फाइले फ्रेंड आज खुसी का दिन आ गया जो कि आप लोग सुनें या नहीं सुनें फाइली हम अपने चैनल के माधर हम से बता रहे हैं बहुत बहुत बढ़ाई हो नीलन दीदी और दीपु भाईया को क्योंकि बेबी का इंतजार था फाइली बेबी आ गया और मैं आज तीन-चार दिन से इंतजार में लगी थी नीलन दीदी की खुसखबरी कब सुनाएंगे फाइले खुसखबरी तो सुन लिये हैं थोड़ी प्राबलम है नीलन दीदी की तभी तभी सीरियस में है इन्हीं बीपी हाई लोग हो जा रही है तो आप लोग दुगा करिए कि दीदी भी जल्दी हम लोग की विच्च में ठीक होकर किया है हम लोग की आई तो बेबी को दुगनी ही लगे किया हम लोग की विच्च में आ गया है भगवान उसकी आई लंबी करे दिर घ्यान हो हम लोग के सामने बेसबरी से इंतजार है कि नीलम भावी को लड़का हुआ या लड़की है, काफी लोग परेशान हैं, तो हम आप सबसे हाथ जोड़ के परातना करते हैं, आप लोग दिल्कुल परेशान होई हैं, बहुत जल्दी आप सब के सामने आएगा कि हमको बेवी गल हुआ या बेवी हमें उसे लिवी करना ही है, इसको लड़ो खाना है, ओ इंतजार में रहेगा, थोड़ी नीलन दीदी की तविया ठीक हो जाए, इसके बाद हमारे आजम गड़ में भी ताहल का मचेगा, क्योंकि नीलन दीदी हमारी आजम ही गड़ से हैं, और हम लोग काफी इंतजार में थ हो चुकी थी नीलन दीदी, दो जगां साथ रिफर हो चुकी थी, इसी हस्पिटल से रिफर करने की मतलब उमीद थी, फाइले, बोलते हैं, अगर कोई साथ ना हो, उपर वाला साथ है, तो हर एक कष्ठ इंसान लड़ सकता है, तो अगर उपर वाला साथ दे फ्रेंट, तो अगेल रहे तभी आप लड़ सकते हैं, आपके अंदर हिम्मत और जुनून हो सकती है, लड़ सकते हैं, फाइने चले कोई बात ने और कोई मुसीपत में साथ नहीं देगा, तो फाइल उसका भी दिन कठ जाएगा, किसी कहां से साप लोग भी उस बेवी को दुआ देजेग कि अभी बोलने की हिम्मत उनकी नहीं है, फाइले हम लोग की बीचे में एक दो वीडियो पहुचा चुकी है, जो हम लोग बड़े बतावले हो रहे थे, कब खुश खबरी आएगी, कब खुश खबरी आएगी, फाइले हो पुश खबरी का दिन आ चुका है, ठीक है फ्रें कि आप लोग से गली वीडियो